अच्छा तो यार विदाउट एनी डाउट 2023 में अगर कोई पूछता था कि चालीस हजार रुपए के अराउंड कोई स्मार्टफोन बताओ, तो मेरे तरफ से तो यार सबसे पहले रिकमेंडेड रहता था OnePlus का 11R और उसका upgraded version OnePlus 12R finally आ चुका है। लेकिन क्या सही में कुछ अपग्रेड इसके अंदर देखने को मिलता है OnePlus 11R के ऊपर? तो चलो आज की वीडियो में फुल टू आपको कंपेयर करके बताता हूँ OnePlus 12R versus OnePlus 11R किस तरीके के अपग्रेड्स के साथ आपको यहाँ पे मिलता है। क्या अगर आपके पास OnePlus 11R है तो वो 12R में अपग्रेड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, और क्या चालीस हजार रुपए वाली प्राइसिंग में मस्त फोन मिलता है कि नहीं मिलता है, कैमरास वगैरह कहीं तो कुछ अपग्रेड किया है कि नहीं किया है OnePlus ने, फुल टू आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। तो बिना टाइम गवाए सबसे पहले देखो बिल्ड और डिजाइन से बात कर लेते हैं। एक चीज सरप्राइजिंगली आपको बताऊंगा, OnePlus 12R का वेट देखो यहाँ पे 210 ग्राम आया है, OnePlus 11R का वेट देखो यहाँ पे 207 ग्राम यहाँ पे आया है। और जबकि बैटरी में इंक्रीमेंट हुआ है OnePlus 12R में, और उसी के अलावा जो मिडिल फ्रेम है एल्यूमिनियम का हो गया है, उसके अलावा भी वेट में बस जरा सा मार्जिनल डिफरेंस आपको मिलता है। और ये चीज इन हैंड भी आप फील कर सकते हो कि बहुत ज्यादा हैवियर फील नहीं होगा जितना बैटरी को यहाँ पे बढ़ाया है, जितना फ्रेम में यहाँ पे चेंज करा है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता है कि यार बहुत ज्यादा हैवी हो गया हो डिवाइस। दोनों का देखो वैसे इन हैंड फील अच्छा मिलता है, इवन OnePlus 11R का भी अच्छा था और 12R का भी आपको अच्छा मिलता है। ऑफकोर्स थोड़ा सा हैवियर साइड में 12R आपको मिलेगा। दोनों में ही आप वन हैंड यूजेस इतने आराम से नहीं कर सकते थे। लेकिन एक सरप्राइजिंग चीज आपको बताऊं, OnePlus 11R के बैक में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ ग्लास बैक मिलता था। अब इस बार 12R के अंदर कौन सी प्रोटेक्शन दी है, लेकिन ग्लास बैक तो है, ये नहीं पता है कि कौन सी प्रोटेक्शन दी है। तो भाई आप देख के बताना मुझे बैक से आपको दिखने में कौन सा अच्छा लग रहा है। वैसे ये ब्लू कलर में ना फिंगरप्रिंट स्मचेस बहुत आ रहे हैं, तो इसलिए यार तो मैं 11R का ब्लैक वाला कलर ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, जिसमें आप फिंगरप्रिंट स्मचेस बिल्कुल भी नहीं आते हैं, ना ही स्क्रैचेस विजिबल होते हैं। लेकिन बैक से डिजाइन में भी कोई चेंज यहाँ पे इन्होंने नहीं करा है। एक जगह चेंज करा है, जैसे कि मैंने बताया मिडिल फ्रेम यहाँ पे एल्यूमिनियम का हो गया है, जहाँ पहले प्लास्टिक का था, तो वो एक अच्छी चीज रहती है। इवन एक और चेंज है यहाँ, यहाँ पे अगर आप देखोगे जो अलर्ट स्लाइडर है उसकी जो पोजीशन है उसको भी चेंज कर दिया है। पहले 11R में आपको राइट में मिलता था, अब लेफ्ट में आ गया है, तो इधर इधर उधर थोड़ा बहुत ये करते रहते हैं। बाकी यार वॉल्यूम बटन को भी इधर उधर थोड़ा सा इन्होंने कर दिया है। बाकी उसके अलावा कोई भी बिल्ड और डिजाइन में या लुक वाइज भी बैक से आप देखोगे इतना खास कोई चेंज आपको नहीं मिलेगा। क्या आपको लगता है चेंज करना चाहिए था कि नहीं करना चाहिए था, वो आप मुझे यार कमेंट करके जरूर से बताना। और हाँ, दोनों में एसडी कार्ड स्लॉट नहीं लगा सकते, दोनों में एनएफसी का सपोर्ट मिलता है, दोनों में आईआर ब्लास्टर भी आपको मिल जाता था। लेकिन जो अच्छा वाला चेंज मैं कहूंगा ना, यहाँ पे क्लियर कट डिफरेंस वाला चेंज आपको मिलता है डिस्प्ले के अंदर। आप कहोगे यहाँ क्या चेंज है, दोनों ही तो कर्व वाली डिस्प्ले है, लेकिन नहीं भाई, यहाँ पे बहुत अच्छा वाला चेंज आया है। सबसे पहले देखो दोनों में 1.5 के रेजोल्यूशन वाली एमोलेड डिस्प्ले अच्छी खासी यहाँ पे मिल जाती है। दोनों की यार देखो क्वालिटी वाइज अच्छी मिलेगी, लेकिन थोड़े थोड़े चेंजेस जैसे मैं बताऊं, सबसे पहले देखो यहाँ पे जो छोटा सा चेंज आपको नोटिस होगा कि जो बेजल्स हैं भाई वो बहुत पतले कर दिए गए हैं। 11R के कंपैरिजन में देखो 12R में काफी पतले बेजल्स मिलते हैं, तो यहाँ पे ये छोटा सा सटल सा चेंज आपको मिलेगा। इवन जो फिंगरप्रिंट सेंसर की पोजिशनिंग है इसको यहाँ पे अच्छा कर दिया है, मतलब फोन बड़ा है चौड़ा है तो फिंगरप्रिंट सेंसर की जो पोजीशनिंग है इसको थोड़ा सा ऊपर कर दिया है, तो यूज करने में ना बहुत ज्यादा इजी हो गया है। तो यहाँ पे भी ये छोटा सा चेंज आपको मिलता है। इवन एक और बड़ी चीज चेंज होती है कि इसके अंदर अब L T P O four वाली डिस्प्ले मिलती है। टेन हर्ट्ज से वन ट्वेंटी हर्ट्ज के बीच में यहाँ पे शिफ्ट होता है यहाँ पे रिफ्रेश रेट, जो कि 11R में नहीं थी, जिससे बैटरी भी बहुत ज़्यादा बड़ी होती है और बैटरी बैकअप आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है, तो उधर भी बहुत ही अच्छा चेंज आपको मिलेगा। अब देखो कलर्स वगैरह की बात करूंगा तो यहाँ पे भी आप देखोगे कि जो ट्यूनिंग है उसमें थोड़ा सा चेंज हुआ है। मतलब 11R में थोड़ी वार्मर ट्यून में एक फोटोज थी, जहां पे 12R में आप जो वीडियोस वगैरह वॉच करोगे थोड़ी सी कूलर टोन के अंदर निकल के आती है। वैसे एक चीज़ और भी देखने को मिली कि यार जो आप ओवर सैचुरेशन वाली ट्यूनिंग थी ना वो काफ़ी लिमिट हो चुकी है 12R के अंदर। 11R में थोड़ी सैचुरेटेड जो पिक्चर्स वगैरह हैं और वीडियोस वगैरह आप देखते थे वो ज़्यादा होती थी, जहाँ पे यार 12R के अंदर काफ़ी सटल निकल के आती है। वैसे यार थोड़ा सा शार्पनेस भी मुझे ज़्यादा बेटर लगी है 12R के अंदर, डिटेल्स ज़्यादा बेटर निकल के आ रही है। वैसे दोनों के डीप्स ब्लैक्स वगैरह तो ठीक है, उधर कोई आपको समस्या नहीं मिलेगी। कंटेंट दोनों में आप अच्छे से एंजॉय करोगे, लेकिन इतना ज़रूर से है कि जहां पे डिस्प्ले 19 थी ना, अब उसको यार 20 कर दिया है, 20 प्लस कर दिया है, तो उधर आपको इंप्रूवमेंट पे मिल जाएगा। इवन अब जो प्रोटेक्शन है फ्रंट में डिस्प्ले में गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की यहाँ पे कर दी है। अब 11R के अंदर कौन सी प्रोटेक्शन थी फ्रंट में पता नहीं, बैक में गोरिल्ला ग्लास थी, अब बैक में यार 12R में कौन सी है पता नहीं, लेकिन हाँ फ्रंट में पता है, पहले फ्रंट में कौन सी थी नहीं पता। ओ भाई बहुत कंफ्यूजन यहाँ पे OnePlus करता है, लेकिन अच्छी चीज़ है गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की प्रोटेक्शन दे दी है, गिरे उरेगा तो टूटेगा नहीं जल्दी, उधर अच्छी चीज में आता है। और एक और भयंकर वाली अच्छी चीज बताऊंगा ना भाई, पीक ब्राइटनेस देखो कितना ज्यादा ब्राइटर यहाँ पे 12R हो जाता है। पीक ब्राइटनेस 4500 निट्स तक जाती हुई मिलती है, जहां पे 11R में आपको 1450 तक निट्स तक जाती थी, और ये क्लियरली विजिबल होता है कि 12R की डिस्प्ले बहुत ही ब्राइटर आपको मिलती है। तो थोड़े मोड़े चेंजेस हैं, लेकिन बहुत ही अच्छे चेंजेस के साथ मैं कहूंगा यहाँ पे आपको आता है। अब देखो दोनों में ही डुअल स्पीकर मिलता है, दोनों की जो क्वालिटी है सिमिलर ही मिल जाएगी, लाउड है, अच्छी म्यूजिक वगैरह को भी यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं, डॉल्बी एटमॉस के साथ दोनों ही आपको मिल जाते हैं। इवन जो हैप्टिक्स वगैरह यानी वाइब्रेशन मोटर है वो भी आपको दोनों में ही सिमिलर मिल जाती है। उधर उधर आप देखोगे तो कोई भी चेंज आपको नहीं पता चलेगा। लेकिन जब परफॉर्मेंस की बात आती है, क्या परफॉर्मेंस में आपको इंप्रूवमेंट मिलता है कि नहीं मिलता है, सबसे पहले ऑन पेपर स्कोर से मैं दिखाता हूं। देखो यहाँ पे 12R का ऑन पेपर स्कोर कितना बेटर आ रहा है, एंटुतु, गीकबेंच, सीपीयू थ्रॉटलिंग सभी के अंदर बेटर मिलेगा। Even read and write speed देखोगे तो यहाँ पे बेटर मिल जाएगी। लेकिन एक चीज आपको बता दूं, जो 11R का वेरिएंट है यूएफएस 3.1 के साथ ही आता है, चाहे बड़ा ले लो छोटा ले लो। लेकिन 12R के अंदर जो बेस है एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वो यूएफएस 3.1 के साथ आता है, लेकिन दो सौ छप्पन जीबी वाला जो कि मेरे पास है वो यूएफएस 4.0 के साथ आता है। तो वो जो बड़ा वाला वेरिएंट लोगे तो उसमें ज्यादा better read and write speed मिलेगी, जो कि मेरे पास करंटली यहाँ पे है। वैसे अगर मैंने आपको बताया नहीं तो प्रोसेसर में डिफरेंस ये है कि स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 आपको 11R में था, अब 8 जेन 2 आपको ये 12R में मिल जाता है। तो इधर दोनों ही 4 नैनोमीटर में बेस्ड है, लेकिन हाँ क्लॉक स्पीड वगैरह में थोड़ा सा आपको डिफरेंस मिलेगा। ये डिफरेंस आपको डे टू डे यूज में देखो बहुत ज़्यादा नहीं पता चलने वाला है। हाँ थोड़ी सी एनिमेशन वगैरह ऐप ओपनिंग्स में थोड़ी सी स्मूदर हो जाती है 12R के अंदर, लेकिन मार्जिनल चेंज आपको यहाँ पर मिलता है। दोनों ही डे टू डे यूज में अच्छे से वर्क करते हुए आपको मिलेंगे, उधर कोई ज़्यादा आपको डिफरेंस नहीं पता चलेगा। ऐप ओपनिंग दोनों में फास्ट होती है, मल्टीटास्किंग आप दोनों में आराम से कर सकते हो, कहीं लैग नहीं देते हैं, कहीं अटकते नहीं है, तो उधर मामले में मैं कहूँगा डे टू डे यूज में आपको कोई डिफरेंस नहीं आता। इवन काइन मास्टर के अंदर मैंने एडिटिंग करके देखी, थोड़ा सा आगे 12R चला गया था और 11R थोड़ा सा पीछे हो गया था। ऑफकोर्स थोड़ा सा यहाँ पे बेटर चिपसेट है तो थोड़ा सा तो आगे जाएगा ही जाएगा, बस हल्का सा आगे गया, ऐसा नहीं है कि 50% या 2x का डिफरेंस मिले, ऐसा कुछ भी आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। इवन में अगर मैं बात करूं गेमिंग की, अभी तक मैंने जितनी गेमिंग करी है दोनों में अंदर B G M I ninety F P S के अनलॉक ऑप्शन के साथ आता है और एच डी आर एक्सट्रीम के ऑप्शन के साथ आता है, और दोनों में गेमिंग बहुत ही स्मूथली हुई है। गेमिंग के मामले में बहुत बड़ा वाला डिफरेंस मुझे यहाँ पे नहीं पता चला। एक चीज़ मुझे थोड़ी सी लगी कि 12R थोड़ा सा भारी हो गया है, तो ऐसा थोड़ा सा फील दे रहा था कि यार थक गया मेरा हाथ यूज़ करते करते, वो हल्का सा पता चला। बाकी उसके अलावा यार गेमिंग दोनों में ही अच्छी हो रही थी। हॉट ड्रॉप कर लो, एकदम स्नो विलेज में चले जाओ, दोनों में से कोई लैग नहीं दे रहा था या फ्रेम ड्रॉप जो है सडन वाले वो नहीं दे रहे थे। इवन वॉर्म भी अभी तक दोनों में से कोई नहीं हुआ, तो उस मामले में मैं कहूँगा कि गेमिंग में आपको ऑलमोस्ट इक्वल ही चलता हुआ मिलेगा। लॉन्ग टर्म में मे भी थोड़ा सा बेटर स्नैपड्रैगन का एट जेन टू हो जाए, वरना बहुत बड़ा वाला डिफरेंस आपको इसके अंदर नहीं पता चलने वाला है। अब एक बड़ी चीज़ की बात यहाँ पे करें ना सॉफ्टवेयर की, देखो OnePlus 12R आपको out of the box Android 14 के साथ आता है, जहाँ पे 11R में अभी भी एंड्रॉइड 13 का ही अपडेट मिल रहा है और इसमें सिक्योरिटी पैच भी भाई पुराना ही चल रहा है। क्या कर रहा है अपडेट्स वगैरह इतने स्लो हो चुके हैं ना OnePlus के, मजे वाली बात यार ये बिल्कुल भी नहीं है। वैसे यार देखोगे तो सॉफ्टवेयर जो है यूआई एंड्रॉइड 13 से 14 में बहुत बड़े चेंजेस के साथ नहीं आती है। चाहे नोटिफिकेशन पैनल देख लो, चाहे नॉर्मल आप यूज़ करके देख लो, बहुत मेजर चेंज नहीं आएगा। दोनों में जो फीचर्स वगैरह हैं सिमिलर आपको मिल जाएंगे। ऐप लॉक करना हो, स्क्रीन शेयर करनी हो या कंप्यूटर से, वो सारी चीज़ें आपको दोनों में मिलती है। कंट्रोल सेंटर वगैरह आप देखोगे वो भी आपको सिमिलर मिल जाएगा। विजेट्स वगैरह थोड़े बहुत सिमिलर आपको मिलते हैं, तो बहुत बड़े चेंजेस के साथ नहीं आती है। लेकिन हाँ, एंड्रॉइड 14 का अपडेट आपको latest out of the box मिलेगा, तो ये एक थोड़ी सी अच्छी चीज़ है कि रेगुलर अपडेट्स जो लेटेस्ट अपडेट है वो उसके साथ आपको इसके अंदर मिलता है। बाकी दोनों में आप कॉल रिकॉर्डिंग और डायलर डाउनलोड करके चुपके से कर सकते हो, तो उधर भी आपको कोई ज़्यादा डिफरेंस वहाँ पे नहीं मिलेगा। सॉफ्टवेयर में बस ये है कि यार एंड्रॉइड 14 का अपडेट अभी तक नहीं आया 11R को, ये चीज़ अच्छी मुझे नहीं लगी, आ जाना चाहिए था, क्योंकि इनका ये थोड़ा फ्लैगशिप किलर टाइप वाला डिवाइस है। 12R में आउट ऑफ the box दिया है, तो चलो वो एक अच्छी चीज़ में मैं ज़रूर से यहाँ पे काउंट करूंगा। बाकी देखो जैसे मैं बता रहा था बैटरी में इंप्रूवमेंट हुआ है, जहाँ पे five thousand M H eleven R में थी, पचपन सौ एम एच की अब यहाँ पे 12R में हो गई है। और ऑफकोर्स बैटरी बैकअप भी यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, आराम से सेवन आवर प्लस का आपको बैटरी बैकअप यहाँ पे मिल जाएगा। चार्जिंग में दोनों ही हंड्रेड what की चार्जिंग लेके आते हैं, जहाँ पे यार थर्टी से thirty five minute eleven R को लगता है, वहाँ पे फोर्टी मिनट के अराउंड मैंने देखा है, और 12R को लगता है, बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंस वहाँ पे नहीं पता चलेगा। लेकिन क्या कैमराज में डिफरेंस यहाँ पे निकल के आया है, ये थोड़ी सी इंटरेस्टिंग चीज़ रहती है। वैसे देखो बैक में सेंसर दो है, एक ही है फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन ओआईएस के साथ आने वाला मेन सेंसर, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, और दोनों में ही सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। दोनों में फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप वीडियो रिकॉर्डिंग का सैंपल देख सकते हो। मेरे पास है OnePlus 11R, दूसरी तरफ है OnePlus का 12R। तो जरूर से मुझे देख के बताओ कि किस तरीके का मिल रहा है। एक बार थोड़ा दौड़ के देखते हैं। आज कैमरा मैन थोड़ा दूर तो रहो भाई, एकदम चिपके जा रहे हैं कैमरा मैन हमारे। लेकिन जरूर से यार आप वीडियो रिकॉर्डिंग का एक बार सैंपल देख के बताओ। मैं पीछे सन है, थोड़ा सा मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरीके से एच डी आर को मैनेज कर रहा है। और ज़रूर से यार बैकग्राउंड में मुझे बताओ कि स्काई किसमें किसमें बेटर आ रही है, किसमें मेरे फेस को ज़्यादा बेटर तरीके से रिटेन कर रहा है, एंड किसमें मेरी ऑडियो क्वालिटी आपको ज़्यादा क्लियर सुनाई दे रही है। अभी आप मुझे ज़रूर से देख के बताना, अगर मैं इधर थोड़ा शिफ्ट भी हो जाऊं तो बताओ किसमें कितने अच्छे तरीके से फोकस कर रहा है। आ जाओ एक बार थोड़ा सा ना अंधेरे एरिया में चलते हैं, अंधेरा कायम रहे। लेकिन यस यहाँ पे भी आप मुझे बताओ कि इसमें कितनी अच्छी इन्वायरमेंट आ रही है। वैसे फोकस वगैरह करके देखें कि एक बार फोकस कौन बेटर से अच्छे से कर रहा है यहाँ पे, कौन फोकस कर रहा है, कौन कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, कौन कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं, लेकिन यस ज़रूर से दोनों की यार जो क्वालिटी है ऑलमोस्ट सिमिलर मुझे देखने के लिए मिल रही है। लेकिन आप एक बार ज़रूर से, आप एक बार ज़रूर से कमेंट करके बताओ ओ I S किसमें बेटर आ रहा है नीचे कमेंट सेक्शन में, 11R versus 12R। I think 12R ने थोड़ा सा इंप्रूवमेंट किया है। वैसे फ्रंट सेल्फी कैमरा के अंदर जहां मैंने सोचा था थोड़ा इंप्रूवमेंट होगा, कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं है। दोनों ही ten eighty P thirty F P S तक ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और सैंपल आप यहाँ पे देख पाओगे। ऑलराइट, तो यहाँ पे ये फ्रंट सेल्फी कैमरा देख सकते हो, ten eighty P thirty F P S तक ही लिमिटेड आपको मिलता है। बैक में वैसे मुझे जरूर से बताओ कि एक्सपोजर कौन अच्छे से मेंटेन कर रहा है। हल्के हल्के सूरज देवता अभी दिख रहे हैं, वैसे ज़्यादातर तो डूब ही चुके हैं, लेकिन हाँ अगर मैं ये इस तरीके से आ जाऊँ, यहाँ पे सूरज देवता सामने से इस तरीके से आ रहे हैं। स्किन ट्यूनिंग किसमें बेटर लग रही है, एक बार रन करके भी दिखाऊँ आपको कि किसमें ज़्यादा बेटर मिल रहा है। आ जाओ ओ I S देखते हैं किसमें बेटर लग रहा है। One two three, one two three. लेकिन यस ज़रूर से एक बार कमेंट करके बताओ किसमें ज़्यादा बेटर आपको लग रही है फ्रंट सेल्फी कैमरा में। वीडियो रिकॉर्डिंग ऑफकोर्स अगर 4K वगैरह होती ना बहुत बेटर हो सकता था, 4K नहीं है, टेन एटी पी तक ही लिमिटेड मिलती है। ये चीज़ मुझे थोड़ी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी। बाकी उसके अलावा आ जाओ थोड़ा सा लो लाइट वाले इन्वायरमेंट में भी आपको लेके चलता हूँ, थोड़ा झाड़ियाँ झंकड़ में। लेकिन यस यहाँ पर भी देख के बताओ कौन अच्छे से एडजस्ट कर रहा है बैकग्राउंड को। Alright, take care, bye bye. बाकी यार जरूर से बताओ फ्रंट सेल्फी कैमरा में क्या कोई डिफरेंस आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। कलर्स वगैरह में I think twelve are थोड़ा सा चेंजेस के साथ आता है। देखो वैसे एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड दोनों के ही अंदर आ जाएगा। अब इमेज मोटा मोटी जितनी मैंने देखी है भाई ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप की है, बहुत ज़्यादा कोई बड़ा वाला डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। दोनों की यार जो आप कलर्स वगैरह देखोगे काफ़ी सिमिलर यहाँ पे मिलते हैं, दोनों में ही एच डी आर को कंट्रोल अच्छे से करके रखा हुआ है। बस ये है कि यार जो इलेवन are की इमेजेस है थोड़ी सी ज़्यादा लाइटर साइड में है, जहाँ पे थोड़ी सी कॉन्ट्रास्टेड साइड में आपको ज़्यादा 12R की इमेज मिल जाएगी, तो वो दिखने में भी थोड़ी सी अच्छी लगती है। बाकी I feel कि यार 11R की अभी जो ट्यूनिंग वगैरह है ना थोड़ी सी ज़्यादा मुझे आई प्लीजिंग वाली ज़्यादा यहाँ पे लग रही है अल्ट्रा वाइड कैमरा के मामले में। वैसे मेन कैमरा की बात करी जाए, देखो अब कोई टेलीफोटो या जूम वाला कैमरा तो ऐड करा नहीं है, तो मेन ही एक ही कैमरा आपको इसके अंदर मिलता है। और इतनी चीज़ अभी मैं क्लियर कट कह सकता हूँ भाई दोनों की जो रिजल्ट है काफ़ी इनकंसिस्टेंट है। देखो कभी कभी एच डी आर दोनों में अच्छे से वर्क कर लेता है, कभी कभी दोनों में ही बेकार कर देगा। मतलब कोई भी ऐसी इमेजेस जो दोनों में एकदम सिमिलर टाइप के अच्छे से रिजल्ट निकाले, ऐसे कोई भी निकल के नहीं आई है। कभी 12R के अंदर एकदम कॉन्ट्रास्ट इमेज निकल के आती है, कभी 11R के अंदर निकल के आती है। दोनों के जो नॉर्मल शॉट्स वगैरह मैंने क्लिक करे थे वो दोनों में ही ठीक ठाक से आपको मिल जाते हैं, लेकिन जैसे ही ह्यूमन सब्जेक्ट आता है ना, कभी कभी यार 12R अच्छे से क्लिक कर लेता है, कभी कभी आपको 11R अच्छे से क्लिक करता हुआ मिल जाएगा। डिटेल्स वगैरह में बहुत ज़्यादा कोई फर्क आपको दोनों में से किसी में नहीं पता चलेगा। तो मेन कैमरा में मैं इतना कहूँगा कि बहुत ज़्यादा बड़ा वाला कोई आपको चेंज नहीं मिलेगा कि बहुत बड़ा कोई चेंज 12R के अंदर कर दिया गया हो। दोनों की जो इमेजेस है काफ़ी सिमिलर टाइप की लगती है। बस इतना है कि 11R की ट्यूनिंग ना अभी अपडेट्स वगैरह दे दे के थोड़ी सी बेटर हुई है, जहाँ पे 12R की थोड़ी सी डाउन साइड में मिलेगी। वैसे लो लाइट के अंदर दोनों की परफॉर्मेंस यार ठीक ठाक सी मिल जाती है। यहाँ पे मैं चाह रहा था थोड़ा और इंप्रूवमेंट 12R के अंदर होता ना तो बहुत ज़्यादा बेटर हो सकता था। वैसे देखो जो सेल्फी कैमरा है दोनों के अंदर देखो इमेजेस यहाँ पे डिटेल्स वगैरह में काफ़ी अच्छी यहाँ पे निकल के आती है। दोनों का जो एचडीआर मैनेजमेंट है या पोर्ट्रेट मोड का जो एज डिटेक्शन है वो भी आपको काफ़ी सिमिलर से मिल जाएगा। बैकग्राउंड में अगर हार्श लाइटिंग रहती है दोनों ही अच्छे से यार सन वगैरह को हार्श लाइटिंग को जो है कंट्रोल कर लेते हैं। इवन दोनों में जो कलर्स वगैरह है वो भी काफ़ी बेहतर मिल जाएंगे। बस यही सिमिलर चीज़ आपको बैक कैमरा जैसी चलती हुई 11R के अंदर मिलेगी कि थोड़ा सा ब्यूटीफाई वाले टच के साथ, जैसे मैंने बोला थोड़ा ओवर टाइम अपडेट्स वगैरह आके थोड़े यहाँ पे फिक्सेस वगैरह ज़्यादा हुए हैं, जहाँ पे आप 12R में देखोगे हल्का सा कॉन्ट्रास्ट या ट्यून जो है ज़्यादा देता है, लेकिन दिखने में रियल टू लाइफ वाली ट्यूनिंग के साथ ना 11R से ज़्यादा बेटर 12R की आपको इमेजेस वगैरह मिल जाएंगी। बस ये है हल्की सी कॉन्ट्रास्टी ट्यून में 12R जाता है, जहाँ पे थोड़ा सा ब्यूटीफाई वाइटेस्ट टोन के अंदर थोड़ा सा आपको 11R जाता हुआ यहाँ पे मिलेगा। वैसे ओवरऑल अगर देखा जाए देखो दोनों की जब प्राइसिंग सेम है, अगर आपके पास 11R है तो विदाउट एनी डाउट मैं आपको इतना कह सकता हूँ वर्थ it नहीं है 12R में अपग्रेड करना। लेकिन अगर आपको 40,000 का बजट है तो क्या 12R लेना चाहिए, तो मैं कहूँगा भाई ईजिली ले लो। देखो इंप्रूवमेंट अच्छे करे गए हैं, जैसे आपको बिल्ड जो है अच्छा यहाँ पे दिया है, बैटरी को अच्छा इंप्रूव करा गया है एंड डिस्प्ले में भी बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट है। छोटे छोटे इंप्रूवमेंट है लेकिन वर्थ it है अगर आप 40,000 रुपीज़ के बजट में लेने जाओगे। ऑफकोर्स एक दो और इंप्रूवमेंट करा जा सकता था, जैसे यार यहाँ पे कैमरास वगैरह थोड़ा और बेटर कर देते ना तो और भी ज़्यादा अच्छा हो सकता था। बस ये चीज़ है ओवरऑल, बाकी है भाई आपके ऊपर है, अगर आप लेना चाहो तो ले लो, नहीं लेना चाहो तो भाई मैंने क्या जा रहा है। लेकिन हाँ फुल टू कंपेरिजन आपके लिए बता दिया है। तो बाकी अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा नई वीडियो में। Till then take care, bye bye.